अस्सलाम वालेकुम my dear students. तो फिर आज मैं पढ़ाने जा रही हूँ क्लास सेकंड इंग्लिश, ठीक है। पेज नंबर होगा हमारा एट। तो फिर कल हमने क्या पढ़ा था? Proper Noun और Common Noun के बारे में पढ़ा था, ठीक है। तो फिर हम फिर से उसी को लेकर इसके कुछ एक्सरसाइज करने वाले हैं। तो फिर आज हमें दिया हुआ है circle the proper noun and underline the common noun in this sentence. हमें क्या करना है, जो Proper Noun है हमारा हमें उसे सर्कल करना है, यानी कि ख़ास, इसमें ख़ास को क्या करना है, हमें सर्कल करना है और इसमें आम को अंडरलाइन करना है। याद रखना जो Common Noun होगा यानी कि जो इसमें आम होगा उसे अंडरलाइन करना है और इसमें ख़ास को सर्कल करना है, ठीक है। तो फिर हमें यहाँ पे सबसे पहला एक्सरसाइज दिया हुआ है, Ayesha loves to eat vegetable. Ayesha एक लड़की का नाम है, ठीक है। अब यहाँ पे स्पेसिफिक किसी लड़की का नाम लेके बोला हुआ है, आयशा को सब्जियाँ खाना पसंद है, ठीक है। अब ये जो हमारा आयशा होगा वो हमारा क्या है, Proper Noun है, ठीक है। ये आयशा जो है वो मेरा Proper Noun है। और वेजिटेबल, अब उसे कुछ भी वेजिटेबल्स पसंद हो सकते हैं, जैसे कि उसे ब्रिंजल्स वगैरह या फिर उसे, स्पाइनिच वगैरह कुछ भी पसंद हो सकता है, ठीक है। तो फिर ये जो वेजिटेबल है वो मेरा क्या बन जाएगा, Common Noun बन जाएगा, ठीक है। अब उसी तरह Mumbai, Mumbai is a big city, ठीक है, यानी कि जो ये मुंबई है वो एक बड़ा शहर है। अब इसमें से हमारा कौन सा Proper Noun बनेगा और कौन सा Common Noun। तो फिर ये जो मुंबई है, ठीक है, यानी कि ये एक जगह का नाम स्पेसिफिक उन्होंने बोला हुआ है मुंबई, ठीक है। तो फिर ये मेरा क्या बन जाएगा, Proper Noun। और सिटी ये मेरा क्या बन जाएगा, Common Noun, ठीक है। सिटी आप कोई भी हो सकता है, ठीक है, जैसे हमारा करगिल ही एक सिटी है, करगिल भी हो सकता है, जम्मू हो सकता है, ठीक है। अब यहाँ पे स-, उन्होंने सिर्फ सिटी बोला हुआ है, अब हमें सिटी से तो कुछ पता नहीं चलेगा कि वो कौन से सिटी का बात कर रहे हैं। तो फिर अब यहाँ पे उन्होंने बोला Mumbai is a big city, Mumbai एक बड़ा शहर है, ठीक है। तो फिर मुंबई मेरा Proper Noun और सिटी मेरा Common Noun। उसी तरह से बोला हुआ है Sona, the elephant was hungry. Sona नाम की एक एलिफेंट है जो कि क्या है, भूखा है, ठीक है। अब इसमें से मेरा कौन सा Common Noun बन जाएगा और कौन सा Proper Noun। तो फिर यहाँ पे हमें फिर से किसी का नाम दिया हुआ है, ठीक है, यानी कि इस एलिफेंट का एक नाम रखा हुआ है सोना, तो ये मेरा क्या बन जाएगा, Proper Noun। और ये एलिफेंट मेरा Common Noun। एलिफेंट कोई भी हो सकता है, ठीक है, बहुत सारे एलिफेंट्स होते हैं। तो फिर ये मेरा Common Noun और ये जो इस एलिफेंट का नाम रखा हुआ है सोना, ये Proper Noun।
I use Goodness Goodness toothpaste, ठीक है। मैं कौन सा टूथपेस्ट इस्तेमाल करती हूँ? गुडनेस, ठीक है। तो फिर अब आप लोग बोलो कि इनमें से कौन सा हमारा Common Noun होगा और कौन सा Proper Noun, ठीक है। तो फिर उन्होंने एक टूथपेस्ट का नाम रखा हुआ है, जैसे हमारा कोलगेट होता है, पेप्सोडेंट होता है, सेंसोडाइन होता है, ठीक है। उसी तरह से ये जो गुडनेस है वो इस टूथपेस्ट का क्या है? नाम है, ठीक है। तो फिर ये गुडनेस मेरा क्या बन जाएगा? Proper Noun बन जाएगा, ठीक है। और ये जो टूथपेस्ट है ये मेरा Common Noun बन जाएगा, ठीक है। क्योंकि टूथपेस्ट तो कोई भी हो सकता है, पेप्सोडेंट वाले ब्रांड का हो सकता है, कोलगेट वाले ब्रांड का हो सकता है, ठीक है। अब ये जो गुडनेस उन्होंने एक स्पेसिफिक करके दिया हुआ है कि मैं कौन से टूथपेस्ट इस्तेमाल करती हूँ, गुडनेस वालों का, ठीक है। अब उसी तरह से दिया हुआ है Ravi has a dog called Timmy. Ravi के पास एक कुत्ता है जिसका नाम क्या है? टिम्मी है, ठीक है। अब इसमें से हमारा दो Proper Noun होगा, ठीक है। ये रवि तो होगा ही होगा, क्यों? अब रवि एक लड़का है, ठीक है, जिसके पास क्या है? एक कुत्ता है, डॉग है, ठीक है। ये हमारा क्या बन जाएगा? Common Noun. और ये टिम्मी, उस कुत्ते का उसने क्या रखा हुआ है? एक नाम रखा हुआ है जिसे वो क्या कहता है? टिम्मी, ठीक है। तो फिर ये भी हमारा क्या बन जाएगा? Proper Noun, ठीक है। समझ में आया बच्चों आप लोगों को कि इसमें ख़ास को हमने क्या बोला? Proper Noun, और इसमें आम को Common Noun. Ayesha हमारा Proper Noun होगा, क्यों? क्योंकि ये स्पेसिफिक किसी लड़की का नाम है, ठीक है। जो भी ख़ास किसी जगह का या फिर किसी इंसान का नाम होगा हम उसे क्या कहेंगे? Proper Noun. अब जो चीज़ बहुत सारे यानी कि आम में होगा, जैसे लड़कियाँ, ये तो बहुत सारे। अब मैंने पास, अब मैंने बोला कि फॉर एग्जांपल ऐसे भी मैं बोल सकती हूँ, मेरे पास किताबें हैं। अब मेरे पास कौन सी किताबें हैं? मेरे पास तो बहुत सारे बुक्स हो सकते हैं। अब मैंने बोला कि मेरे पास साइंस की किताब है, ठीक है। तो फिर ये जो साइंस होगा वो मेरा प्रॉपर होगा, ठीक है, Proper Noun बन जाएगा। उसी तरह से जब भी मैं किसी चीज़ की नाम लेकर उसे स्पेसिफिक बोलती हूँ तो फिर वो मेरा इसमें ख़ास बन जाएगा। समझ में आया बच्चों? मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को Proper Noun और Common Noun की डिफरेंस पता चल गया होगा। आज के लिए खुदा हाफिज़, हम कल मिलते हैं।